हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, चाहे आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, चाहे आप सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं, या आपको बैक परीक्षा देने वाला है, या आप कोई भी परीक्षा देने वाले हैं आईटीआई से संबंधित, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो वीडियो को पूरा देखे होते भी नहीं है और कमेंट में उल्टा सीधा कमेंट करते हैं और वही कमेंट करते हैं जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताता हूँ। तो दोस्तों उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर लिखा हूँ कि आईटीआई की परीक्षा नहीं होगा 2020 बैक परीक्षा प्लस सेकेंड ईयर एग्जाम। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर प्रूफ दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों सोशल मीडिया पर एक यहाँ पर इस तरह का आपके सामने पेपर कटिंग वायरल हो रहा है, जो कि बहुत ही तेज़ी से वायरल हो रहा है। मुझे भी यहाँ पर व्हाट्सएप के माध्यम से किसी स्टूडेंट के द्वारा ही मालूम किया गया है। अर्थात जैसे कि आप सभी को मालूम है कि मैं अपना जो व्हाट्सएप नंबर है मैं आपको दे चुका हूँ। जो लोगों को नहीं पता है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको ग्रुप मिलेगा, आप वहाँ से जुड़ सकते हैं। इसमें दोस्तों आईटीआई के वही स्टूडेंट जुड़े हैं जो कि आईटीआई इस समय ज्वाइन किए हैं, अर्थात आईटीआई पढ़ रहे हैं, चाहे वो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो, चाहे सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हो, चाहे वो बैक परीक्षा देने वाले हो। मैंने वहाँ पर उन लोगों के लिए एक ग्रुप बनाया जिसमें वो लोग इस ग्रुप में जुड़ चुके हैं और यहाँ पर आईटीआई संबंधित जानकारी पाते हैं। अब दोस्तों बात क्या है, देखिए मसला क्या है, पहले तो आप समझ लीजिए। जो यहाँ पर पेपर कटिंग हो रहा है उसका बहुत सारे लोगों ने मुझे यहाँ पर पेपर के थ्रू यहाँ पर कटिंग भेजा, ठीक है। उस लोगों का कहना यही था कि सर जो आईटीआई की परीक्षा होने वाली है क्या वो नहीं होगी, क्योंकि उस पेपर में साफ-साफ लिखा गया था कि जो आईटीआई की जो परीक्षा है अर्थात जो दो वर्षीय आईटीआई की जो परीक्षा है उनका ऑनलाइन प्लेसमेंट कर दिया जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें भी साफ-साफ लिखा गया है कि दो वर्षीय आईटीआई कोर्स करने वाले ट्रेनिंग को असेसमेंट के आधार पर प्रमोट कर दिया जाएगा। अर्थात उन यहाँ पर पेपर लिखने का मतलब यह है कि जो लोग, चाहे वो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है चाहे सेकेंड ईयर के स्टूडेंट है, यदि इस समय वो एग्जाम देने वाले हैं तो उनका परीक्षा नहीं होगा, ऐसा इस पेपर में लिखा गया है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, जिसमें आईटीआई संस्थान से यहां पर संबंध रखता हूं, अर्थात जिस आईटीआई संस्थान में स्टडी कराता हूं वहां पर मैंने पता किया वहां के हेड से, तो उन्होंने कहना है कि ऐसा कोई भी बात नहीं है, पेपर में कुछ भी छाप दिया जाता है। और मैंने यूट्यूब पर भी देखा, क्योंकि यूट्यूब पर भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस तरह की फेक वीडियो बनाकर यहाँ पर प्रमोट कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों आपको समझने वाली बात है कि अभी तक जो डिजिटी है, क्योंकि आईटीआई का जब भी नोटिस जारी किया जाता है डिजिटी के जारी तरह ही जारी किया जाता है, यहाँ पर पेपर के माध्यम से नहीं जारी किया जाता है कि आपका पेपर होगा या नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर डिजिटी के द्वारा ही जारी किया जाता है। और जो कि मैंने आपको एक पेपर के जो डी के द्वारा जारी किया जाता है नोटिफिकेशन, उसके द्वारा मैंने आपको बताया था कि जो आपका पेपर होने वाला है वो ऑफलाइन होने वाला है। लेकिन यहाँ पर एक और यहाँ पर वायरल हो गया, जैसे कि आपको मैं दिखा रहा हूँ कि दो वर्षीय आईटीआई कोर्स करने वाले ट्रेनिंग को असेसमेंट के आधार पर प्रमोट करेंगे, अर्थात बिना परीक्षा के उनको प्रमोट कर दिया जाएगा और वो पास हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों यदि आप आईटीआई से हैं, आप टेक्निकल यहाँ पर कोर्स कर रहे हैं, कोर्स कर रहे हैं, तो आपको समझदारी होना चाहिए कि ऐसी आपकी जो अफवाहें फैलाई जा रहे हैं उससे हम बचें और अच्छी तरह हम परीक्षा में की तैयारी करें। क्योंकि दोस्तों जब भी लॉकडाउन आपका ख़त्म होगा, अर्थात आप सभी को मालूम है कि इस समय आपको इकतीस मई तक लॉकडाउन है, ठीक है, और जब भी आपका लॉकडाउन ख़त्म होगा आपके तुरंत बाद, अर्थात बहुत ही जल्दी जारी किया जाएगा दोस्तों कि उसका टाइम टेबल जारी किया जाएगा। उसके बाद वहां पर आपको जो भी यहां पर परीक्षा होने वाले प्रैक्टिकल एग्जाम होगा और तुरंत आपका एग्जाम होगा। जैसे कि दोस्तों डिस्ट्रिक्ट ने जारी भी कर दिया है कि आपकी परीक्षा कब हुई है। यदि आप उस वीडियो को नहीं देखें तो इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, आप वहाँ से देख सकते हैं कि नया जो बैच है अर्थात जो आईटीआई का एडमिशन होगा वो कब जारी किया जाएगा और जो आईटीआई का एग्जाम होने वाला है, जैसे कि आप सभी को मालूम है कि आईटीआई की जो परीक्षा है लॉकडाउन की वजह से रुकी हुई है, जो कि अभी तक पूरा भी नहीं हुआ है, तो उन लोगों का भी परीक्षा जारी किया जाएगा। लेकिन अभी तक टाइम टेबल नहीं जारी किया है, क्योंकि दोस्तों टाइम टेबल के ही आधार पर आपकी परीक्षाएं कराई जाती है, सभी को मालूम होना चाहिए और बिना टाइम टेबल की आपकी परीक्षा नहीं होगी। तो इस तरह दोस्तों बहुत सारे यहाँ पर पेपर कटिंग के माध्यम से यहाँ पर जारी हो रहा था, यहाँ पर वायरल हो रहा था, तो बहुत सारे स्टूडेंट मुझसे कमेंट करके पूछ रहे थे कि क्या सर ये जो न्यूज़ है ये सही न्यूज़ है क्या, ऐसा होगा ऐसा होगा तो हमको ही फ़ायदा होगा। लेकिन दोस्तों मैं उन आईटीआई के स्टूडेंट्स को कहना चाहता हूं कि आप ऐसे फेक न्यूज़ पे ध्यान ना दीजिए, आप मन से स्टडी कीजिए। और यदि आप इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से हैं तो आपके लिए डेली रात नौ बजे यहाँ पर कोर्स कराया जाता है, फर्स्ट ईयर को है चाहे सेकेंड ईयर को, यहाँ पर डेली आपके लिए एक इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से संबंधित क्वेश्चन प्रोवाइड किया जाता है ताकि आप अच्छी से तैयारी कर पाएँ और इसमें वही क्वेश्चन आपको बताया जाता है जो कि परीक्षा में आने की संभावना है। तो दोस्तों ये कुछ वीडियो खास नहीं थी क्योंकि यहाँ पर ऐसी मैं वीडियो बनाना नहीं चाहता, लेकिन बहुत लोगों का कमेंट था और मैंने जो व्हाट्सअप ग्रुप दे दिया वहाँ से एडमिन का जो यहाँ पर नंबर निकाल के बहुत सारे लोग पूछ रहे थे और बहुत सारे लोग फ़ोन करके भी पूछ रहे थे, इसलिए मुझे वीडियो बनाना ज़रूरी लगा। इसलिए मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहता था कि ऐसी कोई भी अफवाह पे आप ध्यान ना दें, आप परीक्षा की तैयारी करें और जल्दी आपकी परीक्षा की जो तिथि है अर्थात जो टाइम टेबल है जारी किया जाएगा उसके आधार पर आपकी परीक्षा जारी होंगी। तो दोस्तों ये थी छोटी सी वीडियो, यदि आपको पसंद आती है तो इस पर एक लाइक कीजिएगा और यदि सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटी वाला आइकन को दबाकर और नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।